आप सुन रहे हैं pure Zindagi. Let's uncomplicate, let's find out a balance of love and hate, good and bad, pity and great. नमस्कार, मैं हूँ manojsrivastava और आज हम तोड़ेंगे ये धारणा कि बुजुर्ग कुछ नया नहीं सीख सकते, अपने व्यवहार को नहीं बदल सकते। बुजुर्ग पेरेंट्स हों या ग्रैंड पेरेंट्स या कोई और, उनके प्रति आपके मन में सबसे ज्यादा प्यार होता है और सबसे ज्यादा पीड़ा भी। उनकी ढलती सेहत हमें चिंता में रखती है और हम चाहते हैं कि जो भी है, जैसा भी है, उसमें वो प्रसन्नचित्त और प्रफुल्लित रहे। हम चाहते हैं कि अपनी उम्र के आखिरी पड़ाव पर वो जीवन का पूरा आनंद लें, मगर उनके आगे हम लाचार महसूस करते हैं, क्योंकि हर बात बस एक बात पर आकर खत्म हो जाती है कि उम्र गुजर गई, अब क्या करना और क्या सीखना। उम्र तो सारी कटी इश्के बुता में मोमिन, आखिरी वक्त में क्या खाक मुसलमान होंगे। बूढ़ा आदमी क्या बदलेगा, जब पूरी उम्र नहीं बदला तो अब क्या बदलेगा। ये सोच बढ़ती उम्र के लोगों के साथ-साथ हमारे आपके मन में भी घर बना चुकी है, जो कि गलत है और एक तरफा तर्कों और सुनी सुनाई बातों पर आधारित है। वो तो फेसबुक नहीं चला सकते, उनको अकेले छोड़कर कहीं नहीं जा सकते। डॉक्टर ने कहा है थोड़ा एक्सरसाइज करो, पर ये करें तब ना। हम अपने बुजुर्गों की जिंदगी में छोटी-छोटी चीजें ढूंढकर अपनी इस सोच को बार-बार कंफर्म करते हैं कि 60 साल से ज्यादा उम्र के लोग नहीं बदलने वाले। इस तरह जाने अनजाने प्रत्यक्ष और परोक्ष रूप से हम बुजुर्गों को भी इसी तरह से सोचने की सलाह दे रहे होते हैं कि वो बदल नहीं सकते, बस अपनी जिद पर अड़े रहना ही उनके लिए नॉर्मल है। ये बात ना सिर्फ गलत है बल्कि नुकसानदेह भी है। आपसे गुजारिश है कि कम से कम एक बार ये तो सोचिए कि इस बात में आखिर कितनी सच्चाई है और खुद में चेंज लाने की हमारी कैपेसिटी पर science क्या कहता है। क्या 70 या 80 साल की उम्र में एक्सरसाइज शुरू नहीं की जा सकती? क्या बुढ़ापे में अपने गुस्से पर काबू नहीं किया जा सकता? कुछ नया, कुछ ऐसा नहीं किया जा सकता कि जिंदगी को एक मकसद मिले और खुद के लिए कुछ काम मिले? चलिए एक स्टडी की बात करते हैं। साइकोथेरेपी यानी इलाज का एक ऐसा तरीका जो किसी इंसान को अपनी सोच, भावनाओं और व्यवहार को कंट्रोल करना और बदलना सिखाता है। दुनिया के ज्यादातर डेवलप्ड देशों में हर उम्र के लोग जरूरत महसूस होने पर साइकोथेरेपी का सहारा लेते हैं। ठीक उसी तरह जैसे तबीयत बिगड़ने पर फिजिशियन के पास जाते हैं। साइकोथेरेपी पर अब तक का सबसे बड़ा डेटा एनालिसिस कहता है कि साइकोथेरेपी जितनी जवान लोगों के लिए असरदार रही है, उतनी ही बुजुर्गों के लिए भी। तो क्या इसका मतलब यह है कि सीखने की या खुद को बदलने की हमारी क्षमता का हमारी उम्र से कोई लेना देना नहीं है? आप कह सकते हैं कि जो लोग साइकोथेरेपी के लिए जाते हैं, वो पहले से बदलाव के लिए तैयार होकर जाते हैं। ऐसे लोगों पर आए नतीजों को सभी पर लागू नहीं किया जा सकता। यह तर्क उचित है। इसलिए एक दूसरी स्टडी में चलते हैं। यह एक एक्सपेरिमेंट है जिसमें हर उम्र के लोगों को एक बेसिक बिहेवियर सीखने को कहा जाता है। जैसे कि उन्हें कुछ बटन प्रेस करने हैं और यह सीखना है कि किस बटन को दबाने से इनाम में पैसे मिलेंगे और यह भी सीखना है कि किस बटन को ना दबाएं ताकि इनाम छूट ना जाए। यह फीडबैक से लर्निंग की टेक्निक है। ऐसी कई स्टडीज हुई हैं और उनका निष्कर्ष यह है कि बुजुर्गों की सीखने की स्पीड जवान लोगों की तुलना में कम है। मतलब ऐसा नहीं है कि वो बिल्कुल नहीं सीखते, वो सीखते हैं, लेकिन धीरे धीरे। इसका एक स्पष्ट कारण यह है कि उम्र के साथ उनकी चेतना कमजोर पड़ने लगती है। शॉर्ट टर्म मेमोरी और इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग की क्षमता कम हो जाती है। दूसरी तरफ बुजुर्गों के पास कुछ यूनिक स्ट्रेंथ्स भी हैं जिनसे उन्हें कुछ सीखने में मदद मिलती है। उनके पास सॉलिड इंटेलिजेंस है, यानी उनका ज्ञान और उसके साथ साथ उम्र भर इकट्ठा किया गया उनका अनुभव एक साथ मिलकर उन्हें विस्तृत और सटीक नजरिया देते हैं। वो अत्यंत कठिन समस्याओं का हल बता सकते हैं, जैसे कि तूफान में छत को उड़ने से कैसे रोका जा सकता है। बुजुर्गों के पुराने अनुभव उनके लिए नए रास्ते खोलने का जरिया बन सकते हैं। जैसे कि एक स्कूल टीचर एक बढ़िया ऑर्गेनाइजर होता है, एक बढ़िया कम्युनिकेटर होता है और बढ़िया एडमिनिस्ट्रेटर भी होता है। इनवैल्यूएबल स्किल्स का इस्तेमाल करके वो retirement के बाद आसानी से खुद का बिजनेस भी चला सकता है। और एक एडवांटेज है, बुजुर्ग लोग लक्ष्य निर्धारित करने और लक्ष्य के प्रति समर्पित रहने में भी हमसे बेटर हैं। इसके कई उदाहरण आप अपने आसपास देख सकते हैं। अक्सर ऐसे बुजुर्गों की कहानी आपको मीडिया में भी देखने को मिलती है। यहां एक बारीक बात को ध्यान में रखना चाहिए कि बुजुर्गों की प्रायोरिटी अलग होती है। रिसर्च बताते हैं कि बुजुर्ग लोग आंतरिक मूल्यों के प्रति ज्यादा सजग होते हैं बनिस्पत बाहरी चीजों के।
मतलब वो सेहत के प्रति, शांति और सुखमय जीवन के प्रति ज्यादा सजग होते हैं, बनिस्पत पैसे और भौतिक वस्तुओं के प्रति। इसकी एक साफ वजह यह दिखाई देती है कि अपनी सांसारिक जिम्मेदारियां निभाते निभाते उन्हें भौतिक वस्तुओं की वास्तविक कीमत समझ में आ जाती है और वो अपने बचे हुए जीवन को आध्यात्मिक लक्ष्यों के प्रति समर्पित करना चाहते हैं। यानी अगर उनके सामने आंतरिक मूल्यों से संबंधित लक्ष्य हो तो ना सिर्फ उनका कमिटमेंट बेहतर होता है, बल्कि ऐसे गोल्स को हासिल करने में वो ज्यादा तन्मयता से जुटते हैं। ध्यान रखिए कि इंसान की लर्निंग रिवॉर्ड सिस्टम से जुड़ी हुई है। हमारे ब्रेन का रिवॉर्ड सिस्टम उम्र के साथ साथ कमजोर होता जाता है। ये एक इवोल्यूशनरी बायोसाइकोलॉजिकल फिनोमेना है। मतलब बुजुर्गों की लर्निंग को जिंदा रखने के लिए उनके सामने ऐसे लक्ष्य रखे जाने चाहिए जो उनके लिए आज भी रिवॉर्डिंग है। ऐसे लक्ष्यों का खजाना जीवन के वास्तविक मूल्यों में है, प्रेम में, करुणा में, समर्पण में है, ना कि भौतिक उपलब्धियों में जिनकी हकीकत हमारे बुजुर्ग समझ चुके होते हैं। इसलिए जब बुजुर्गों से बात करें तो बात को जीवन के वास्तविक लक्ष्यों से जरूर जोड़ें, तब शायद बड़े उत्साह के साथ वो उस काम में जुट जाएंगे। साठ साल की उम्र के बाद इलेक्ट्रिक गिटार बजाना सीखा जा सकता है, नई भाषा सीखी जा सकती है, टेक्नोलॉजी से दोस्ती की जा सकती है, बशर्ते इसके पीछे कोई आंतरिक प्रेरणा हो, पैसे कमाने का मकसद ना हो। वैसे भी बुजुर्गियत को लेकर हमें अपनी सोच तत्काल बदलने की जरूरत है, क्योंकि दुनिया धीरे धीरे पहले से ज्यादा बूढ़ी हो रही है। अलग अलग कैलकुलेशंस के मुताबिक दुनिया की आबादी में 60 साल से ज्यादा उम्र के लोगों का प्रोपोर्शन 2015 में 12 परसेंट था, जो 2050 तक बढ़कर 22 परसेंट हो जाएगा, करीब करीब दो गुना। आज की पीढ़ी पर यह जिम्मेदारी है कि वो इसे एक समस्या की तरह ना देखे और बुजुर्गों का सहारा बनने के साथ साथ अभी से उनकी आत्मनिर्भरता को बढ़ावा दे। तो अब कभी ये मत कहना कि बूढ़ा तोता क्या सीखेगा। बूढ़ा तोता वो सीखेगा जिसकी ZINDAGI में सबसे ज्यादा जरूरत है। हमें भी उनसे यही सीखना चाहिए कि ZINDAGI में सबसे ज्यादा जरूरी क्या है। प्योर ZINDAGI podcast को भी आपके समर्थन की जरूरत है। इसे फॉलो करें और रेट करें ताकि ये ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच पाए। नमस्कार।